ही फ्रेंद्स वेरी वेरी गुड मॉर्निंग टू एवरी वन दोस्तों बच्चा यह मैं एक स्पेशल क्लास आज सारे बच्चों के लिए रिकॉर्ड कर रहा हूँ बेसिकली जब बच्चों ने सीए फांडेशन का मैट्स के एक्जाम दिया था तो काफी बच्चे थोड़ा सा परिशान हो गए थे सर जो हमारा मैट्स का पेपर है हमारे कुछ आंसर्स नहीं आयो उसमें कुछ आंसर्स गलत थे कुछ आंसर्स हमारे लाइक मैच नहीं कर रहे अप्शन के साथ यह गाइस यू राइट जब हमने पेपर आप जैसे जानते हैं भी पेपर कुछ वेबसाइट ने लिकाउट कर दिया था आफ्टर देग्जाम तो भई उसके बाद हम लोग ने जब इसको सारा मैंने इसको अनालिसस बगरा सारा इसका देखा पेपर का तो पेपर में टोटल मिला के दोस्तो six mistakes yes my friends छे गलतियां पेपर में निकली right so we had six mistakes in the paper तो बच्चा मैं आज आप लोगों को वहाँ पर एक चीज रेक्मेंड करूंगा बटा मैं आपको वहाँ पर एक बहुत important चीज़े बताऊंगा छे mistakes का मतलब होता है six grace marks याद रखिये का द PCI so दोस्तो प्लीज आपको वहाँ पर किस तरह से grace marks लेने हैं और कैसे आपने grace marks को demand करना है कहां पर mail करनी है यह सारा कुछ मैं इस वीडियो में बताऊंगा so please be very attentive and just watch this video till the end okay guys सबसे पहले major बात mistakes क्या थी right हम शुरू करते हैं दोस्तो हमारा पहला question that was question number 27 question number 27 में एक बहुती major mistake थी that was उसके जो options थे वो गलत थे मैं थोड़ा सा आपको साथ में question भी solve करके बताऊंगा जैसे for example एक normal distribution का question था mean था 2.5 variance था 1 variance था 1 variance था 1 इसमें आपको a की value find करनी था और साथ में लिखा हुआ था कि a का जो answer है वो less than वहाँ पर x है less than x तो दोस्तों याद रखेगा जब आपके पास a का answer less than x है तो less than का मतलब होता है 0.4772 की value आपको mention थी और आपको बता दूँ z.4772 value 2 पे होता है राइट जब आप normal distribution का curve बनाते हो मैं थोड़ा बच्चों को बता देता हूँ भई 0.4772 जो होता है वो मैं negative side पे इसलिए ले रहा हूँ z is equals to x minus mu over standard deviation right तो सारे बच्चे प्लीज इस formula पे focus करेंगे that's x minus mu over standard deviation so इसमें जो z की value थी दोस वो minus 2 थी और जो x था वो actually में a था और mu था हमारा 2.5 right standard deviation हमारा 1 रहेगा because variance 1 था जब आप इसको solve करते तो a की value 0.5 आती और 0.5 was not given in the option so yes guys you will right we demand grace marks from honorable ICI याद रखिएगा moreover दोस्तों यहाँ पर हमारे पास like जो next question था जिसमें error था मैं थोड़ा बच्चों को साथ साथ बता रहा हूं that was question number 50 second जब आप paper का question number 50 second देखोगे तो 50 second में आपको median निकालने को बोला था दोस्तों यह आपके सामने question number 50 second है इसमें median निकालने को बोला था जबकि यह actual correct था 19,66 right बट जब यह exam में आया तो 19.66 लिखा हुआ था याद रखियेगा the correct value was 19,66 बट जब यह आपके पास obviously मैंने यह paper को आपके लिए retype करवाया है बट आगर आप यहाँ पर देखोगे तो जब exam में यह paper print हुआ था that was 19.66 उसकी वज़ा से बहुत सारे students confused हो गए 19.66 होने की वज़ा से वहाँ पर उनका median 56 आ रहा था और जिसकी वज़ा से वहाँ पर median का option नहीं था actually it was 19,66 मैं बच्चे को clarify कर देता हूँ actually it was my friends 19,66 and वो उसकी वज़ा से बच्चा जो आपका option आता था that was 61 right अब जितने लोगों ने वहाँ पर अपना mind को alert रखके 19,66 कर लिए होगा वो तो 61 स्कूर कर गए होंगे वहाँ पर अपनो option C डाल के but अगर suppose कर लो जितने हमारे students हैं जेनों ने like वहाँ पर median 56 निकाला and they were confused so obviously they might get confused so guys हम लोग को फिर यहाँ पर grace marks मिलने चाहिए next हमारे पास एक question था 69 69 थोड़ा सा weird सा question था क्यों because उसमें एक और mistake थी यह word था cannot यह cannot नहीं आना चाहिए था this was actually for can वो actually can होना चाहिए था क्यों अगर cannot आता है तो मतलब कहने का मतलब यह हो गया cannot आने की वज़ा से बच्चा जो options होती है वो हमारे पास mean, mode और range तीनों सही आती right because हमारे पास आपको शर्ट पता होगा कि हमारे पास जो ojive curve है उसको हम लोग determine नहीं करते हैं mean निकालने के लिए, median निकालने के लिए और range निकालने के लिए तो basically हो जाए कब से निकलता क्या था, वो निकलता था median so word आना था can, can की वज़ा से वहाँ पर option होती median अब अगर cannot होता तो वहाँ पर तीन option answer होती है and students obviously gets confused भई तीनों में से कौन सी option को mark करे so yes मेरे friends 69 जो है वो बहुत ही आपके पास एक वहाँ पर गलत question था जिसमें cannot के बदले can आना चाहिए था तो yes guys आप इसको भी grace marks के लिए demand कर सकते हैं right फिर दोस्तों एक हमारे पास बहुत ही basic error जो हुआ था याद रखियेगा that was 75th question जिसमें odd one out था actually में ये जो odd one out वाला question था इसमें students काफी थोड़ा सा परेशान हो गए थे क्यों because इसमें जो options थी zebra, giraffe, horse and tiger right अब बहुत सारे बच्चों ने tiger को mark करा because यहाँ पर थोड़ा सा question was unclear why because I'll tell you because इसमें लोग 2-3 तरीके से questions को solve करने की कोशिश कर रहे थे like यहाँ पर problem क्या थी दोस्तों कुछ लोग कह रहे थे sir answer should be tiger because tiger is a carnivorous animal, he's a meat eater, rest is not कुछ लोग यहाँ पर कुछ ऐसे भी views लगा रहे थे sir जिराफ tall animal होता है तो हम लोग उसको mark करेंगे भाई कुछ लोगों के ऐसे perspective थे जीब्रा में पांच लेटर होते हैं, horse में पांच लेटर होते हैं, tiger में पांच लेटर होते हैं तो सब्सक्रा में एक काम करते हैं जिराफ को answer mark कर देते हैं कुछ लोगों ने भाई spots ढूंडने शुरू कर दी है तो भाई हर बच्चे ने बोला भाई अपना अपना perspective लगा कर उसने answer mark करा था but this question was actually not clear याद रखियेगा दोस्तों तो we demand grace marks for this yes guys you can refer this particular question and we should demand grace marks for this particular question next there was some drastic error in this question number 88 of ICI why because मैं आपको बता देता हूँ जब हम ये question number 88 देखते हैं ICI का दोस्तों इसमें आपको frequency density निकानने को बोली थी और आपको लिखा था 30 से लेकर 39, 40 से लेकर 49 and 50 से लेकर 59 की आपको frequency density निकाननी थी जब आप इसके table data को use करके frequency लेते हो तो frequency was 9, 11 and 7 और frequency density was frequency over class width frequency density was frequency over class width right अब जब frequency over class width जब हम करते हैं तो हमारे पास options आती थी 0.9, 1.1 and 0.7 guys आपको बता दूँ यहाँ पर जो चौती option गिवन थी वो आपके पास गिवन थी 0.901 and 0.8 जो की misprint थी पोथ option in question number 88 was a misprint अब सर आप इतने confidence से कैसे बोल रहे हो बच्चा मैं आपको यह confidence से इसले बोल रहा हूँ because यह same question हमारे study material में page number 13.36 पे question number 4 पे है और आप देखोगे fourth option जो है वो यही है 0.9, 1.1, 0.7 यह हमारे ICI का study material है chapter है statistical description of data चाहे तो बच्चे खोल के देख लो page number 13.36 question number 4 study material का बच्चा जिसमें options हैं वहाँ पर 0.9, 1.1 and 0.7 चौती option ही उसकी वहाँ पर misprint है तीन option तो चलो हमारी answer ही नहीं थी हमारा answer fourth option में आता था और fourth option हमारा misprint किया हुआ था कुछ बच्चे यहाँ पर यह भी perspective लगाते हैं कहते हैं सर यह देखो यह आपके पास आगया B option answer है नहीं बच्चा क्योंकि जब यह class interval order में given है तो answer भी order में ही होने चाहिए answer आगे पीछे नहीं होना चाहिए तो मुसको answer नहीं ले सकते याद रखिएगा दोस्तों तो इसलिए 88 तो भाई एक बहुती drastic गलती थी एक बहुती खतरनाग गलती जिसको हम कह सकते हैं जो ICI ने करी अपने ही question को गलत वहाँ पर डाल दिया then काफी बच्चे परिशान हो रहे थे time value of money, time value of money के questions नहीं आ रहे थे, दोस्तों मैंने सारा paper solve करा आप लोगों के लिए और मैं बहुत जल्दी अगर आप बोलेंगे तो मैं आपको एक particular video बनाके डाल दूँगा of the entire paper सारा solution इसके answer की आपके पास होगी पर आपको मैं एक चीज़ बता दू इसमें सरव एक hundred question में mistake थी वो क्या था, ये question actually में compound interest का था, मेरे friends याद रखियेगा, ये question actually में compound interest का था जिसने वहाँ पर एक छोटा सा mistake क्या कर दिया, कि उन्हों ने वहाँ पर डाल दिया present value of annuity, ये दोस्ट जो annuity word है, ये नहीं आना चाहिए था ये जो annuity word है ये नहीं आना चाहिए था, आपके पास question होना चाहिए था, present value of 25,000, तो इस वज़े से यहाँ पर एक बहुती major mistake कर दिया उन लोगोंने, तो आप यहाँ पर notice करोगे बच्चा, जो 100 question है, जिसमें actually में correction ये थी, कि the word was present value of 25,000, annuity word आने से क्या हो गया, हर बच्चा annuity का formula use करने लग गया, और जिस वज़े से उसका answer गलत आ रहा था, right, इसमें simple compound interest का formula ये वाला use होना था, जिसमें हमने principle को निकालना था, तो अगर आप इसका principle directly निकालते हो, तो आपका answer वहाँ पर 13960 आता है, तो सारे बच्चे याद रखिएगा, there was another mistake in this, annuity word नहीं होना चाहिए था, annuity होने की वज़े से, अब annuity का formula लगा रहे हो, जबकि formula लगना चाहिए था, compound interest का, right, so अब यहाँ पर, students के एक दिमाग में भई, अपने पास आता है, सर अब इसको हम grace mark कैसे demand करें, बच्चे प्लीज जड़ा ध्यान से इस mail id को note कर ले, इस mail id को हम कहते हैं, बच्चा, exam feedback at the rate ICI.in आपने क्या करना है, भई, I know you might be getting angry, आपका थोड़ा सा वहाँ पर एक temperature level जो है, rise होगा, क्योंकि आपके six questions जो हैं, वो उसमें misprint थे, बढ़ आप इसमें क्या कर सकते हैं, बच्चा अपने एक feedback form जो है, proper पर बनाईए, feedback mail create करिये और उसमें ये 5 चीज़े जरूर mention करें, अपना registration number, अपना rule number, अपना नाम, अपना email id और अपना mobile number, ये 5 चीज़े जरूर mention करें दोस्तों, जिसका आपको वहाँ पर उसमें सारा detail बनाईए कि भई, ये, ये questions हमारे you can refer my video and please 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 share it to the maximum people so that maximum people put the mail so that we can demand the grace marks so yes ICI we demand the grace marks but guys yad rakhye ga be polite in the mail and do not be over aggressive in the mail yad rakhye ga अपने language को बहती courteous and polite rakhye ga right, achcha, moreover guys there is a very one important information which is coming up for tomorrow because 27th December, tomorrow 12 p.m. guys I'll be live on the YouTube yad rakhna, एक बहुत ही बच्चों का major question होता था sir what to do after CA Foundation देखे, बच्चों का एक major questions, queries मुझे क्या आ रही थी कि sir हमारा CA Foundation का exam हमने दे दिया, अब हम क्या करें देखे, इसमें मैं आपको बहाँ पर कुछ बातें बताऊंगा, एक तो CA Inter का थोड़ा introduction पार्ट दूँगा, जिसमें बच्चों का एक major सवाल होता था कि sir group 1 करें, group 2 करें, both groups करें, हम preparation कैसे करें, हमें क्या pattern follow करना चाहिए, हमारा paper pattern क्या होगा, हमारा syllabus क्या होगा, तो there are a lot of queries coming up, so बच्चा हमारे पास approximately कह लीजे, एक तरी घंडी की एक पूरा session होगा, जिसमें आपको मैं एक एक चीज़ डिटेल में बताऊंगा, and this will be live tomorrow on YouTube at 12 p.m. Okay, guys, see you tomorrow, I hope this video is very useful for you guys, it's particular, सारे mistakes को note down करें, and send a mail, and please, be courteous in the mail and be polite, right? So you have to write registration number, role number, name, email ID, mobile number, याद रुखिएगा, otherwise your mail will be ignored, so ये चीज़े जरूर मेंशन कर गएगा, अपने mail के अंदर, otherwise your mail will be ignored, so एक बड़ जाते हाते हैं, आपको फिर बता देता हूं, बच्चा, एक आपका mistake था, question number, हमारे पास, जो six questions थे, जहाँ पर गलतियां थी, question number 100, एक question number 88, इसका तू reference आप दे सकते हैं भी, या आपके book का question, आई से एको reference दे सकते हैं, question number 75, question number 69, question number 52, and question number 27, so guys, ये जो mistakes हैं, ये obviously उनको pinpoint करें, और definitely you try and mail them, and even we are also trying up, thank you guys, God bless you, bye-bye, see you. झाल, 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